नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविष्य, आपकी राशि का भविष्य बताने के लिए। आज वैशाख कृष्ण पक्ष की उदया तिथि चतुर्थी और सोमवार का दिन है। आज रात आठ बजकर बारह मिनट तक व्यतिपात योग रहेगा। साथ ही आज सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक याई जैद योग रहेगा। आज दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक अनुराधा नक्षत्र रहेगा, उसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र लग जाएगा। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य, जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके यह जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज यह योग सुबह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू हुआ था और दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह नौ बजकर आठ मिनट से दोपहर दो बजकर चौवन मिनट तक और एक बार फिर शाम पाँच बजकर ग्यारह मिनट से रात बारह बजकर एक मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 21 अप्रैल की सुबह छः बजकर बीस मिनट से सुबह सात बजकर चालीस मिनट तक और एक बार फिर सुबह नौ बजकर पैंतीस मिनट से दोपहर दो बजकर दस मिनट तक रहेगा।
कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त तेरह अप्रैल की सुबह दस बजकर तैंतालीस मिनट से दोपहर दो बजकर बारह मिनट तक रहेगा। किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह आठ बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह नौ बजकर आठ मिनट से दोपहर दो बजकर चौवन मिनट तक और एक बार फिर शाम पाँच बजकर ग्यारह मिनट से रात बारह बजकर एक मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त तेरह अप्रैल की सुबह दस बजकर तैंतालीस मिनट से शाम छः बजकर पैंतालीस मिनट तक और एक बार फिर रात नौ बजकर पाँच मिनट से देर रात एक बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह आठ बजकर उनतालीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं रहेगा। अब यह अशुभ समय तेरह अप्रैल की सुबह सात बजकर सत्ताईस मिनट पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मेष, मिथुन, कर्क और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा सुबह सात बजकर सैंतीस मिनट से सुबह नौ बजकर तेरह मिनट तक। मुंबई सुबह आठ बजे से नौ बजकर तैंतीस मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट से नौ बजकर चौदह मिनट तक। लखनऊ सुबह सात बजकर चौबीस मिनट से आठ बजकर अट्ठावन मिनट तक। भोपाल सात बजकर उनतालीस मिनट से नौ बजकर तेरह मिनट तक। कोलकाता सुबह छः बजकर छप्पन मिनट से आठ बजकर तीस मिनट तक। अहमदाबाद सुबह सात बजकर उनसठ मिनट से नौ बजकर तैंतीस मिनट तक और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह सात बजकर बत्तीस मिनट से नौ बजकर पाँच मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर पश्चिम और उत्तर पूर्व।
और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए फेवरेबल रहेगा। आप जिस किसी भी काम की शुरुआत करें उसमें माता-पिता की सलाह अवश्य ले लें। आज धर्म, कर्म और अध्यात्म में आपका विश्वास बना रहेगा। इससे मन में शांति रहेगी और पॉजिटिव एनर्जी का संचार होगा। किसी अनजान व्यक्ति पर भरोसा करने से आज आपको बचना चाहिए। इस राशि के स्टूडेंट्स को आज फालतू की चीज़ों को महत्व न देकर अपने करियर के प्रति ध्यान देने की जरूरत है। फैशन डिजाइनर्स के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। नौकरी पेशा व्यक्तियों को आज कार्यस्थल पर बदलाव संबंधी सूचना मिल सकती है। घर में आज सुख शांति का माहौल बना रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है नाइन। वृष राशि वालों, आज का दिन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। आपकी दिनचर्या व्यवस्थित रहेगी। आज मित्रों के साथ मनोरंजन में कुछ समय बीतेगा। आपके घर में डेकोरेशन संबंधी कोई काम हो सकता है। आज आपके बिजनेस के किसी नए काम से संबंधित फर्स्ट पेमेंट आ सकते हैं, जिससे मन में खुशी और उत्साह बना रहेगा। आज किसी के मामले में आपको अपनी राय रखने से बचना चाहिए। आज किसी अजनबी के साथ बहस अवॉइड करनी चाहिए। उससे बचने के लिए आप किसी की बातों को ज़्यादा अहमियत न दें। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है एक। मिथुन राशि वालों, आज का दिन सामान्य रहेगा। आपका पूरा दिन भाग दौड़ में बीतेगा। कोई जरूरी काम बनते बनते रुक सकता है। आज कोई नया काम शुरू करने की सोच रहे हैं तो बेहतर होगा कि बड़ों की सलाह लेकर ही शुरुआत करें। इससे काम सही से पूरा होगा। कारोबार में पैसों का मामला कहीं उलझ सकता है। हर मामले पर आपको बारीकी से ध्यान देना होगा। शारीरिक रूप से आप स्वस्थ रहेंगे। आप किसी सामाजिक कार्य का हिस्सा बनेंगे। हर कोई आपके काम से प्रभावित होगा। आज किसी से बात करते समय अपनी वाणी पर संयम रखें। सीनियर्स आपके काम से खुश हो रहेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है आठ। कर्क राशि वालों, आज का दिन बेहतर रहने वाला है। आज बिजनेस में फायदेमंद एग्रीमेंट होने की संभावना है। नौकरी के क्षेत्र में आप जो काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिल सकती है। कई दिनों से घर में चल रही समस्या आज सुलझ जाएगी। आपके रुके हुए काम भी पूरे होंगे। आप कोई पार्ट टाइम काम शुरू कर सकते हैं। धैर्य और संयम बनाकर रखें। बच्चों की पढ़ाई के लिए कोई अच्छा कॉलेज सर्च कर सकते हैं। आपको अपने किसी दोस्त का सहयोग भी मिल सकता है। आज किसी पुराने रिश्ते से जुड़ाव महसूस होगा। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है सेवन। सिंह राशि वालों, आज का दिन बढ़िया रहने वाला है। आज घर को व्यवस्थित रखने के लिए आपका सहयोग जरूरी होगा।
बच्चों को पढ़ाई के प्रति मोटिवेट करेंगे। आज आप पूरा दिन किसी बुक को पढ़ने में बिताएंगे। आपको नई बातें पता चलेंगी। आज ऑफिस में किसी काम को लेकर उलझन हो सकती है, लेकिन किसी सहयोगी का साथ मिलने से काम बन जाएगा, काम में आसानी होगी। किसी काम की शुरुआत करने के लिए आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। कोर्ट कचहरी के अंदर लंबे समय से चल रहे मामलों में आज अगर कोई फैसला होगा तो आपके पक्ष में आएगा। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है दो। कन्या राशि वालों, आज का दिन उमंग से भरा रहने वाला है। आज आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जिससे आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। इस राशि के स्टूडेंट्स को आज अपनी मेहनत के अनुकूल परिणाम मिलने से मनोबल बढ़ेगा। आज आपके वर्क प्रोसेस में चेंजेस करने के लिए सही समय है। कोई फैसला लेते समय अच्छे से विचार विमर्श जरूर कर लें, इससे आपके काम में आसानी होगी। परिवारजनों के बीच स्थित सामंजस्य पूर्ण रहेगी। घर का माहौल सुखद रहेगा। आज छोटी-छोटी बातों में भी आपको खुशी महसूस होगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लैक और लकी नंबर है पाँच। तुला राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज परिवार और बिजनेस में अपनी जिम्मेदारियों को निभाने में सक्षम रहेंगे। आज आप कोई व्यक्तिगत निर्णय ले सकते हैं, ऐसा करना आपके लिए बढ़िया हो सकता है। माता-पिता या मित्रों से सलाह भी ले सकते हैं। लापरवाही और उदारता व्यापार के लिए नुकसानदेह भी हो सकती है, लेकिन आज आप कोई बड़ी डील या किसी से पार्टनरशिप करना चाह रहे हैं तो सोच समझकर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। लवमेट्स आज अपने रिश्ते की बात घर वालों के साथ कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है व्हाइट और लकी नंबर है तीन। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए खुशहाल रहने वाला है। आज परिवार के लोगों की छोटी-मोटी ज़रूरतों को पूरा करने में आपको खुशी मिलेगी। आज वर्षों की कठिन मेहनत का अच्छा फल आपको मिलेगा। आप काम करने की नई योजनाओं पर काम शुरू करेंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। आज घर के बड़े बुजुर्गों का स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा। आप शाम का समय साथ बिताएंगे। अगर आपको काफ़ी दिनों से किसी बात को लेकर टेंशन है, उसका आज सॉल्यूशन मिल जाएगा। आज किसी खास व्यक्ति से मुलाकात आपको फायदा दिलाएगी। आज के लिए आपका लकी कलर है मैरून और लकी नंबर है नाइन। धनु राशि वालों, आज का दिन आपके लिए उत्तम रहने वाला है। आज आपका कोई रुका हुआ काम पूरा हो जाएगा। आज समाज में आपकी बातों की इंपॉर्टेंस बढ़ेगी। किसी मसले में आपका प्रस्ताव निर्णायक साबित होगा। आज स्टूडेंट्स का कॉन्फिडेंस बढ़ा रहेगा। किसी नए टॉपिक की शुरुआत होगी। आज आपके घर में कोई मांगलिक कार्यक्रम हो सकता है। आपका दिन व्यस्तता और भागदौड़ में बीतेगा। बॉस आपके प्रोजेक्ट से खुश होकर आपका प्रमोशन की बात कर सकते हैं और आज किसी ज़रूरतमंद की मदद करने का मौका भी आपको मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है चार।
मकर राशि वालों, आज का दिन आपके लिए सामान्य रहने वाला है। आज किसी प्रॉपर्टी संबंधी काम में निवेश करने के लिए दिन अच्छा है, आपको लाभ मिलेगा। इस राशि की जो महिलाएं जॉब की शुरुआत करना चाहती हैं उनके लिए वर्क फ्रॉम होम एक बेहतर विकल्प साबित होगा। आज नौकरी पेशा लोगों के ऑफिशियल काम के लिए लंबी यात्रा संभव है। यात्रा सुखदायी रहेगी। लवमेट्स आज अपने रिश्ते को और मजबूत बनाने के लिए साथ में अच्छा समय बिताएंगे। ऑफिस में कोई बड़ी जिम्मेदारी आपके कंधों पर आ सकती है, आप उसे बखूबी निभाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है सिक्स। कुंभ राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। आज काम में आपका पूरा मन लगेगा। काम सही समय से और आसानी से पूरा हो जाएगा। लेन देन के मामले में आपको सावधानी से काम लेना है। आज अधिक व्यस्तता के कारण आप परिवार को उतना समय नहीं दे पाएंगे, फिर भी परिवार के लोगों का साथ बना रहेगा। और इस राशि के जो स्टील का बिजनेस करते हैं उनके लिए आज का दिन बढ़िया है। कार्यक्षेत्र में धन संबंधी मामलों में समझौता ना करें, न ही किसी पर भरोसा करें। आज आपका भय दूर होगा। आज शत्रु पक्ष आपसे दूरी बनाकर रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है एक। मीन राशि वालों, आज का दिन आपके लिए ठीक-ठाक रहने वाला है। आज आप माता-पिता के साथ कहीं जाने का प्लान बनाएंगे। सरकारी मामलों में लापरवाही आपकी परेशानी का कारण बन सकती है। अतः काम में सटीकता, काम को टू दी पॉइंट रखिए और ऑनेस्टी मेंटेन करिए। दिन भर के बिजी शेड्यूल के बाद परिवार वालों के साथ समय बिताने से आपको रिलैक्स फील होगा। घर में सुधार संबंधी काम की योजना बन रही है तो vastu के अनुरूप कराने से पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। छात्रों का पढ़ाई में ध्यान लगा रहेगा। जल्द ही आपकी सफलता के अच्छे योग बन रहे हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नंबर है सेवन। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज किसी पौधे में पानी दें और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज एक दूसरे के हाथ पर कलावा बांधें तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। moolank एक वालों कंस्ट्रक्शन के कारोबारियों का काम आज समय से पूरा होगा। आज आपकी आर्थिक स्थिति भी बेहतर बनेगी। moolank दो, जीवन में चल रही परेशानियां आज खत्म हो जाएंगी और जिंदगी की नई शुरुआत होगी। moolank तीन, आज पार्टनरशिप पर बिजनेस शुरू करने से पहले बड़ों की राय मशवरा जरूर कर लें ताकि आप सफलतापूर्वक काम कर सकें। moolank चार, आज आपकी वाणी में कठोरता आ सकती है, अपने स्वभाव को बैलेंस करके रखें। moolank पाँच, राजनीति से जुड़े लोगों का समाज में गौरव बढ़ेगा, साथ ही मान सम्मान की प्राप्ति होगी। moolank छः, आज आपका आर्थिक पक्ष मजबूत बनेगा, नए बिजनेस की योजना आज करेंगे।
moolank सात, किसी अनजान व्यक्ति की आपके जीवन में एंट्री होगी, जिससे आपके जीवन में कुछ पॉजिटिव बदलाव हो सकते हैं। moolank आठ, आज नया वाहन लेने का विचार सफल होगा, आपकी तरक्की से सब खुश होंगे। moolank नौ, आज आपको काफी समय से रुका हुआ धन वापस मिल सकता है। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे आग्नेय कोण यानी दक्षिण पूर्व दिशा के फर्श के कलर के बारे में। वास्तुशास्त्र के अनुसार आग्नेय कोण का संबंध अग्नि से बताया गया है और अग्नि का रंग लाल है। तो लेकिन आग्नेय कोण का तत्व लकड़ी है और लकड़ी का रंग हरा होता है। तो आग्नेय कोण के फर्श के पत्थर का रंग अगर हरा होगा तो हमेशा बेहतर है। कुछ विचारों कुछ विचारों के मुताबिक लाल रंग का पत्थर भी लगवाया जा सकता है, लेकिन ऐसा उचित नहीं है। लाल रंग के पत्थर के लिए समीचीन दिशा, उचित दिशा दक्षिण है। तो नॉर्थ जो साउथ ईस्ट कॉर्नर है उसके फर्श पर हमेशा कोशिश करके ग्रीन कलर का पत्थर होना चाहिए, वरना आप ग्रीन कलर का कालीन बिछा सकते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन में ऊष्मा बनी रहेगी और आपका व्यापार खूब आगे बढ़ेगा, लिहाजा आपके जीवन की तरक्की ही तरक्की होगी। तो वास्तुशास्त्र में थी चर्चा आग्नेय कोण यानी दक्षिण पूर्व दिशा में फर्श के कलर के बारे में। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज वैशाख कृष्ण पक्ष की उदया तिथि चतुर्थी और सोमवार का दिन है। चतुर्थी तिथि आज सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद पंचमी तिथि लग जाएगी। आज रात आठ बजकर बारह मिनट तक व्यतिपात योग रहेगा। इस योग में कोई भी कार्य करने से हानि ही होती है। इस योग के दौरान किसी का भला भी करना चाहेंगे तो बुरा हो सकता है। साथ ही आज सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक याई जैद योग रहेगा। याई जैद का मतलब है पिटीशनर की जीत का योग, यानी मुकदमा दायर करने वाले की जीत का योग। ये योग न्याय पाने के लिए प्रशस्त है। आप इस शुभ योग में न्याय पाने की कोशिश कर सकते हैं। अगर आप कोई मुकदमा दायर करना चाहते हैं तो इस योग में मुकदमा जरूर करिए, आपको न्याय जरूर मिलेगा। जरूरी नहीं है कि आप मुकदमा ही कायम करें। अगर आपको कहीं और अपनी बात पेश करनी है, अपने अफसर से न्याय पाने के लिए कुछ कहना है, घर में, परिवार में कहीं आपको अपना हक हासिल करने के लिए किसी भी व्यक्ति या संस्था से कुछ कहना है, तो उसके लिए याई जैद योग बहुत उत्तम समय है।
आपकी पूरी बात सुनी जाएगी, आपको न्याय मिलेगा। आज दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक अनुराधा नक्षत्र रहेगा, उसके बाद ज्येष्ठा नक्षत्र लग जाएगा। आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों की गिनती में से अनुराधा सत्रहवां नक्षत्र है। इसकी राशि वृश्चिक है। अनुराधा नक्षत्र को बुद्धिमत्ता, विवेक, शक्ति और संरक्षण की क्षमता के साथ जोड़कर देखा जाता है। साथ ही सफलता, आनंद और सौभाग्य को इसका प्रतीक माना जाता है। अनुराधा नक्षत्र के दौरान विवाह आदि का आयोजन, यात्रा और वाहन खरीदने जैसे कार्य करना भी शुभ माना जाता है। साथ ही इसका संबंध मौलसी के पेड़ से बताया गया है। मौलसी के पेड़ और उसकी लकड़ी से बनी माला अनुराधा नक्षत्र, ये ये चीज़ें व्यक्ति को स्वतंत्रता प्रदान करने वाले हैं। ये उन्मुक्त जीवन की प्रेरणा देते हैं और बंधनों से मुक्ति में सहायक होते हैं। सभी बंधनों से मुक्त करने वाला अनुराधा है। और इस नक्षत्र की वनस्पति मौलसी में भी ऐसी ही प्रॉपर्टीज देखने को मिलती हैं। मौलसी के अरोमा बहुत सी स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों को दूर करने में सहायक है। जानकारी के लिए आपको ये भी बता दूँ कि मौलसी को बहुत, मौलसी अपने आप में बड़ा पॉपुलर है और इसकी मालाएं मार्केट में अवेलेबल हैं। उन लोगों को आज जो लोग, जिन लोगों का जन्म अनुराधा नक्षत्र में हुआ हो, उन लोगों को आज के दिन मौलसी के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। साथ ही मौलसी के पेड़ की, उसकी लकड़ियों, फल या पत्तियों को किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। वहीं अगर ज्येष्ठा नक्षत्र की बात करें तो आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्र 9-9 की संख्याओं में तीन श्रृंखलाओं में बटे हुए हैं, जिसमें से पहली श्रृंखला की शुरुआत अश्विनी नक्षत्र से होती है, जबकि 9 नक्षत्रों की दूसरी श्रृंखला का अंत ज्येष्ठा नक्षत्र पर होता है। आकाशमंडल में गिनती के आधार पर ज्येष्ठा नक्षत्र 18वां नक्षत्र है। ज्येष्ठा का, ज्येष्ठ का अर्थ होता है बड़ा। साथ ही ताबीज को ज्येष्ठा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है। ताबीज को सामान्यतः लोग किसी तरह की नेगेटिविटी से अपनी रक्षा के लिए पहनते हैं। अतः ज्येष्ठा नक्षत्र के प्रतीक चिन्ह को रक्षा, सुरक्षा और प्रभुत्व के साथ भी जोड़कर देखा जाता है। आपको ये भी बता दूं कि ज्येष्ठा नक्षत्र की राशि वृश्चिक है और जैसा कि हम पहले भी कई बार आपको बता चुके हैं कि हर नक्षत्र का संबंध किसी न किसी वनस्पति या पेड़ पौधे से होता है। ज्येष्ठा नक्षत्र का पेड़ चीड़ है और जिस नक्षत्र का जो पेड़ होता है उस नक्षत्र से संबंधित व्यक्ति को उस पेड़ की पूजा करनी चाहिए। अतः जिन लोगों का जन्म ज्येष्ठा नक्षत्र में हुआ है उन लोगों को ज्येष्ठा नक्षत्र के दौरान चीड़ के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। और अब बात करेंगे आज किए जाने वाले उपायों की, जिसे करके आप अपने जीवन में चल रही समस्त समस्याओं का समाधान निकालने में सफल होंगे।
अगर आपको लगता है कि आपके करीबी बिजनेस में आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं तो एक कटोरी हरे मोटे मूंग लेकर आज पूरा दिन नमक के पानी में भिगोएं और अगले दिन भिगोए हुए मूंग को नमक वाले पानी में से निकालकर साफ पानी से धोकर किसी जानवर को खिलाएं। अगर आप अपने अंदर योग्यता का संचार करना चाहते हैं और अपने बिजनेस में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको चार मुखी रुद्राक्ष की विधि पूर्वक पूजा करके उसे धारण करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके अंदर योग्यता का संचार होगा और आपके बिजनेस में बढ़ोतरी भी होगी। अगर बहन या बुआ के साथ आपके रिश्तों में अनबन बनी हुई है तो आज के दिन आपको अपने भोजन में से एक रोटी निकालकर अलग रखनी चाहिए और उसके तीन हिस्से करने चाहिए। अब उन तीन हिस्सों में से एक हिस्सा गाय को खिला दें, एक हिस्सा कौवे के लिए रख दें और एक हिस्सा कुत्ते को खाने के लिए दें। अगर आप जीवन में सुख, शांति और मनोवांछित फल की प्राप्ति करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको माँ दुर्गा के अर्गला स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। आपको बता दूं कि ये स्तोत्र आपको दुर्गा सप्तशती की पुस्तक में मिलेगा, लेकिन अगर आपके पास दुर्गा सप्तशती नहीं है तो आप चिंता न कीजिए, आपको इंटरनेट से अर्गला स्तोत्र बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा। अगर आप गणित से संबंधित यानी जोड़ घटा आदि से संबंधित विषय में कमजोर हैं तो आज के दिन आपको स्टेशनरी का काम करने वाले किसी व्यक्ति को मिट्टी से बनी कोई चीज़ गिफ्ट करनी चाहिए और उस और अगर उस पर उ-, उस चीज़ पे तोते का चित्र बना हो या फिर आपको मिट्टी से बना तोता ही मिल जाए तो इससे अच्छा और कोई गिफ्ट नहीं होगा। आज ऐसा करने से आप गणित संबंधी विषयों में मजबूत होंगे। अगर आपके साथ अक्सर ऐसा होता है कि आप कहना कुछ चाहते हैं और कह कुछ और जाते हैं तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए आज के दिन आपको बुध के इस मंत्र का ग्यारह बार जप करना चाहिए। बुध का मंत्र है ओम ब्रांग ब्रींग ब्रौं सह बुधाय नमः। आज के दिन इस मंत्र का जप करने से आपकी स्थिति बेहतर होगी। अगर आपके बच्चे को चीज़ें देर से समझ में आती हैं तो आज के दिन आपको मंदिर में ढक्कन समेत मिट्टी का घड़ा दान करना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चे को चीज़ें जल्दी समझ में आने लगेंगी। अगर आपको अपने जीवन साथी की तरक्की को लेकर हमेशा दुविधा बनी रहती है तो आज के दिन तोते को हरी मिर्च खिलाइए। अगर ऐसा करना संभव न हो तो तोते को एक बड़ी सी तस्वीर लाकर अपने घर की उत्तर दिशा में लगाएं और रोज उसके दर्शन करें। अगर आप अपने हेल्थ इश्यूज से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज के दिन गाय को हरी घास खिलाएं और गाय के अगले दो पैरों में थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गौ माता को प्रणाम करें। आज के दिन ऐसा करने से आपको हेल्थ इश्यूज से जल्द ही छुटकारा मिलेगा। और अगर आप अपने घर को निगेटिव एनर्जी से बचाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन एक फिटकरी का टुकड़ा लेकर घर के मुख्य दरवाजे के पास रख दें और जब तक वो काला ना पड़ जाए तब तक उसे वहीं रखा रहने दें। बाद में उस फिटकरी के टुकड़े को फेंक दें।
अगर आज के दिन आप किसी शुभ कार्य के लिए घर से बाहर जा रहे हैं तो अपनी बहन या बेटी से आशीर्वाद लेकर जाएं, साथ ही उन्हें कुछ गिफ्ट भी जरूर करें। आज के दिन ऐसा करने से आपका कार्य जरूर सफल होगा। अगर आप विद्या के क्षेत्र में उपलब्धि हासिल करना चाहते हैं तो आज के दिन आपको स्नान आदि के बाद माँ सरस्वती की उपासना करनी चाहिए। पहले धूप दीप से उनकी आरती करनी चाहिए और उन्हें पुष्प अर्पित करने चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको विद्या यंत्र की स्थापना करनी चाहिए। आप खुद भी इस यंत्र को बनाकर स्थापित कर सकते हैं। आज के दिन भोजपत्र पर अष्टगंध से अनार की कलम द्वारा या फिर सादे कागज पर लाल पेन से एक वर्ग बनाइए और उसमें तीन तीन की संख्या में तीन कॉलम बनाइए। आप पहले कॉलम में बाईं से दाईं तरफ क्रम से ग्यारह, एक और आठ लिखिए। फिर दूसरे कॉलम में बाईं से दाईं तरफ चार, सात और नौ लिखिए। फिर तीसरे कॉलम में इसी तरह पाँच, बारह और तीन लिखिए। यंत्र को बनाने के बाद उसे देवी माँ के सामने रखकर उसकी विधि पूर्वक पूजा करें। फिर उस पर देवी माँ के मंत्रों का जप करके उसे सिद्ध करें। आप जितने ज़्यादा मंत्रों का जप करेंगे आपको उतना ही लाभ होगा। मंत्र से सिद्ध करने से के बाद आप उस यंत्र को अपने स्टडी रूम में रख सकते हैं या ताबीज़ में भरवा कर अपने गले में धारण कर सकते हैं। आज के दिन ऐसा करने से आपको विद्या के क्षेत्र में उपलब्धि हासिल करने में सफलता मिलेगी। तो ये सारी चर्चा थी आज व्यतिपात योग, जाई जैद योग, अनुराधा नक्षत्र, ज्येष्ठा नक्षत्र के संयोग में किए जाने वाले विशेष उपायों के बारे में, जिसे करके आप अपने जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकालने में सफल होंगे। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का लाभ जरूर उठाएंगे। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आपका पैसा वापस मिलेगा, किसी नई परियोजना पर काम शुरू करेंगे। बी, आज का दिन खुशियों से भरा रहेगा, जीवन साथी आपको कुछ गिफ्ट दे सकते हैं। सी, आपके ऊपर काम का दबाव बना रहेगा जिससे आप थोड़ी देर तक ऑफिस में काम करेंगे। डी, कामों को पूरा करने के बाद अपने लिए समय निकालेंगे, अपने कामों पर कमियों और खूबियों पर गौर करेंगे। ई, आज आपके अंदर सकारात्मक बदलाव होगा जिससे लवमेट्स के बीच और भी करीबियां बढ़ेंगी। एफ, करियर की दृष्टि से आज का दिन अच्छा रहेगा, अचानक आपको धन लाभ होगा। जी, आज आप ताकतवर बनकर उभरेंगे और परिवार के प्रति आपका प्यार और बढ़ेगा। एच, आज आप कुछ ऐसे लोगों से मिलेंगे जिससे वो आपके किसी काम में मदद कर सकते हैं। आई, कुछ कामों को लेकर आप कोई निर्णय लेंगे, ये निर्णय आपके लिए बेहतरीन रहेंगे। जे, आप कोई कीमती चीज़ कहीं रखकर भूल जाएंगे जिसे ढूंढने में थोड़ा समय लग सकता है। के, किसी से कोई ऐसी बात ना कहें जिससे आपके रिश्तों के बीच दरार पड़े। एल, आज आप कोई भी काम, किसी भी काम की शुरुआत करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। एम, अपने शत्रुओं से आज आप सावधान रहें, वरना शत्रु आज परेशानी खड़ी करने की पूरी कोशिश करेंगे। एन, अगर आप जॉब चेंज करने की सोच रहे हैं तो पहले आप कोई जॉब तलाश कर लें। ओ, पिछले समय में किए गए कार्यों में विचार करेंगे जिससे आप थोड़ा उलझे रहेंगे। पी, आपको आज आलस्य से बचना चाहिए, नहीं तो आपके काम बनते बनते बिगड़ सकते हैं। क्यू, व्यापारियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, आपको अचानक धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। आर, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है, किसी बात को लेकर किसी व्यक्ति से सलाह लेंगे। एस, आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, दोस्तों और रिश्तेदारों की आपको मदद मिलेगी। टी, आपको किसी काम में सफलता मिलेगी, परिवार के लोगों से प्रेम और आदर मिलेगा। यू, अगर आपकी मेडिकल स्टोर की शॉप है तो आपको आज अच्छा लाभ होगा। वी, आपके जो महत्वपूर्ण कार्य अधूरे पड़े हुए हैं वो काम आज पूरे हो जाएंगे। डब्ल्यू, किसी धार्मिक स्थल पर जाएंगे, किसी बौद्धिक काम में कामयाबी मिलेगी। एक्स, किसी को भी रुपए उधार देने से बचें, किसी काम में आपको अचानक रुपए की जरूरत पड़ेगी। वाई, आज के दिन की शुरुआत खुशनुमा रहेगी, आपको कोई बेहतरीन सरप्राइज दे सकता है। जेड, आपके लिए आज का दिन ठीक-ठाक रहेगा, किसी काम में आप हद से ज़्यादा व्यस्त रहेंगे। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं प्राचीन सीताराम मंदिर के दर्शन। ये मंदिर राजस्थान के जोधपुर में स्थित है। ये मंदिर सैकड़ों साल पुराना बताया जाता है। खास बात यह है कि पहले इस मंदिर को कुंज बिहारी मंदिर भी कहा जाता था। दरअसल यहाँ पहले कुंज बिहारी जी और हनुमान जी विराजमान थे, लेकिन साल 1979 में कुंज बिहारी जी के लिए अलग एक मंदिर का निर्माण करके उन्हें वहाँ विराजमान कर दिया गया। और इस मंदिर में हनुमान जी के आराध्य भगवान श्री राम और सीता जी को विराजमान किया गया। तब से इस मंदिर को सीताराम मंदिर कहा जाने लगा। तो आप भी घर बैठे कीजिए पवित्र सीताराम मंदिर के दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की।
शरीर के किसी भी अंग में फड़कन एक प्राकृतिक घटना है जो अचानक होती है और हमें भविष्य का कोई संदेश दे जाती है। सामुद्रिक शास्त्र के महत्वपूर्ण भाव अंग, भाग अंग शास्त्र में आज हम चर्चा करेंगे भौहों के ऊपरी हिस्से पर मत्थे के फड़कने के बारे में। माथे का फड़कना मनुष्य के लिए सौभाग्यवर्धक होता है, अच्छी सूचना होता है। अगर किसी भी व्यक्ति के माथे में हलचल हो रही है तो ये उसके लिए अच्छा संदेश है। ये उस व्यक्ति को भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है। जल्द ही किसी भूमि का लाभ मिल सकता है या कोई ज़मीन का विवाद सुलझ सकता है। वहीं अगर कनपटी के पास फड़कन हो तो उस व्यक्ति को धन लाभ होना निश्चित है। सामुद्रिक शास्त्र में ये थी चर्चा भौहों के ऊपरी हिस्से और माथे के फड़कने के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ द डे की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 10 अप्रैल को वैशाख कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है। चतुर्थी तिथि में मूली का सेवन करना निषिद्ध है। ये शत्रुओं की वृद्धि कराने वाली होती है। चतुर्थी तिथि आज सुबह आठ बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद पंचमी तिथि लग जाएगी जो कि कल सुबह सात बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। पंचमी तिथि में बेल का सेवन करना निषिद्ध है। ये आपके रुतबे के लिए अच्छा नहीं होता। इस समय तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर और उत्तर पूर्व। और अब सावधान कोरोना। ओम नमो नृसिंहाय हिरण्यकश्यप वक्षस्थल विदारणाय त्रिभुवन व्यापकाय कृमि विष विषाणु कुलोन्मूलनाय स्तंभोद्भवाय समस्त दोषान हर हर बिसर बिसर पच पच हन हन कंपय कंपय मथ मथ ह्रीं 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 फट फट ठा ठा ए ही ही रुद्र आज्ञापयति स्वाहा। और अब वक्त है आज की टिप ऑफ द डे का। आज अपने बेडरूम की सफाई करें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।